Hello everyone, welcome back to my YouTube channel CG vlogger Shalini. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ही होंगे। तो गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ शाही टोस्ट की रेसिपी। यह बहुत ही आसानी से बन जाती है और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। तो गाइस, ज़्यादा देर ना करते हुए आइए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले मैंने यहाँ पर ब्रेड ले लिए हैं। मैं इसे कट कर लूँगी। मैं इसे चार टुकड़ों में कट कर रही हूँ। आप इसे अपने हिसाब से दो टुकड़ों में भी कट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इसे चौकोन कट कर रही हूँ। आप इसे अपने हिसाब से साइज़ और आकार देकर कट कर सकते हैं। आप चाहे तो इसे बड़े साइज़ में भी रख सकते हैं। इस तरह से मैं सारे ब्रेड के टुकड़ों को कट कर लूँगी और मैंने गैस पर ऑयल चढ़ा दिया है ताकि ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए इन शाही टुकड़ों को फ्राई करने के लिए। तो गाइस, आज मैं बहुत ही सिंपल तरीके से शाही टोस्ट बनाना आपको बता रही हूँ। शाही टोस्ट कई तरह से बनता है। तो गाइस, अब मैं एक बार ऑयल को चेक कर लेती हूँ। तो ऑयल गर्म हो चुका है। अब मैं यहाँ पर ब्रेड के टुकड़ों को डाल दूँगी और इन्हें अच्छे से गोल्डन ब्राउन होते तक फ्राई कर लूँगी। तो गाइस, आप देख पा रहे हैं इसका कलर बहुत ही अच्छा आया हुआ है। बिल्कुल इसी कलर में हमें सारे टुकड़ों को फ्राई कर लेना है। अब हम इसे दूसरे साइड से भी इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। देन इसके बाद मैं एक एक करके सारे टुकड़ों को निकाल दूंगी। तो गाइस, यहाँ पर मैंने आधा कटोरी शक्कर ली हुई है, एक कटोरी मैंने यहाँ पर पानी लिया है और अब मैं इसकी चाशनी बना दूंगी। मैं चम्मच चलाते हुए चाशनी तैयार कर लूँगी। हमें यहाँ पर एक तार की चाशनी नहीं बनानी है। तो गाइस, मैं चम्मच चलाते हुए चाशनी बना रही हूँ। आप देख पा रहे हैं अच्छे से इसमें उबाल आ चुका है। बीच बीच में मैं इसे चेक करते रहूँगी। तो इस तरह से मैं यहाँ पर चेक कर रही हूँ। मैं उंगलियों से इसे चेक कर रही हूँ तो उंगलियाँ चिपक रही है आपस में, मतलब कि हमारी चाशनी बनकर तैयार हो चुकी है। मैंने पहले ही कहा कि हमें यहाँ पर एक तार की चाशनी नहीं बनानी है। तो अब मैं गैस को बंद कर दूँगी। देन इसके बाद मैं चाशनी को ठंडी होने के लिए छोड़ दूँगी। तो गाइस, चाशनी ठंडी हो चुकी है। अब मैंने इसे दो बाउल में निकाल लिया है। मैं इसमें कलर ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास कलर नहीं है तो उसे आप स्किप कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। अब मैं शाही टुकड़ों को इसमें डिप करके निकाल दूंगी। अगर आपके पास चाशनी ठंडी है तो आप इसे एक मिनट के लिए छोड़ सकते हैं और अगर गुनगुनी है तो आप इसे तुरंत इसे डिप करके आप निकाल सकते हैं। अगर इसे हम काफ़ी समय तक डिप करके रखेंगे तो शाही टुकड़े नहीं बनेंगे और यह टूट जाएंगे। तो इस तरह से मैं सारे शाही टुकड़ों को डिप करके बाहर निकाल दूंगी।
तो गाइस, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, bell icon को प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो उसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मैंने यहाँ पर एक प्लेट में कोकोनट पाउडर ले लिया है। हम इसे नारियल का बुरादा भी कहते हैं। तो इसमें मैं शाही टुकड़ों को अच्छे से कोट कर लूँगी। आप चाहें तो इसे बाद में जब आप गार्निशिंग करते हैं उस समय भी आप इसे ऊपर से डाल सकते हैं, बट मैं यहाँ पर चारों तरफ से उसे कोट कर रही हूँ। तो गाइस, आप देख पा रहे हैं शाही टोस्ट बहुत ही अच्छे दिख रहे हैं, बहुत ही शाही दिख रहे हैं। गार्निशिंग के लिए हम ड्राई फ्रूट को बारीक कट करके इसे गार्निश कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो गाइस, इस रेसिपी को आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट में बताइए कि आपको यह रेसिपी कैसे लगी। हम इसे बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और त्यौहार के जब हम पकवान बनाते हैं और चाशनी बच जाती है तो इस तरह से हम चाशनी को यूज़ भी कर सकते हैं।